Hello friends, welcome back. इस video में हम financial planning चैप्टर की practice set 4.1 सॉल्व करेंगे। ये जो चैप्टर है टोटली जीएसटी पर बेस्ड है। मैंने प्रीवियस वीडियो में कुछ जीएसटी के बेसिक कंसेप्ट बताए थे और जीएसटी क्या होता है, सीजीएसटी क्या होता है, एसजीएसटी क्या होता है और हम इसे किस तरह से फाइंड करते हैं, वो सभी डिटेल मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप इस आई बटन पर टच करके उस वीडियो को भी देख सकते हो। सो, वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to our channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए शुरू करते हैं। Question number one, Pawan medical supplies medicine. On some medicine the rate of GST is twelve percent, then what is the rate of CGST and SGST. ठीक है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको एक मार्क के लिए पूछ सकता है। सॉल्यूशन पहले तो हम गिवन लिख देंगे, रेट ऑफ जीएसटी 12% है। ठीक है, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो सीजीएसटी और एसजीएसटी है दोनों का रेट हमेशा इक्वल होता है। ठीक है, और वो दोनों भी क्या होते हैं, जीएसटी के रेट के हाफ होते हैं, तो इनका रेट हो जाएगा, यानी कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं rate of CGST and rate of SGST is, अब ये 12% है तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, ये दोनों भी सिक्स सिक्स परसेंट हो जाएंगे। That is CGST six percent, SGST six percent. Okay, so which is our required answer. काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये। Then second question, question number two, on the certain article if rate of CGST is nine percent then what is the rate of SGST and what is the rate of GST. ठीक है, यहाँ पे हमें सीजीएसटी का रेट नाइन परसेंट गिवन है। जैसे कि मैंने बताया था सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों का रेट हमेशा इक्वल होता है, तो ये भी हो जाएगा नाइन परसेंट और ये दोनों भी जीएसटी के हाफ होते हैं, यानी कि ये नाइन, इसका मतलब जीएसटी कितना होना चाहिए, जीएसटी हो जाएगा एटीन परसेंट। ओके, तो बस यही हम लिख देंगे। सॉल्यूशन गिवन है हमें rate of CGST is equal to nine percent. अब सीजीएसटी नाइन है तो एसजीएसटी भी कितना होगा, नाइन होगा, दोनों भी इक्वल होते हैं। Therefore rate of SGST is equal to also nine percent. और ये दोनों भी जीएसटी के हाफ होते हैं। अब ये नाइन है, इसका मतलब जीएसटी हो जाएगा eighteen percent and rate of GST is equal to eighteen percent. ठीक है, ये जो क्वेश्चन वन और टू है ये आपको ब्लैंक्स के तौर पे भी आ सकते हैं एक मार्क के लिए। Then next question, Then question number 3, Mrs Real Paint sold 2 tins of Lustre paint and taxable value of each tin is 2800 rupees. If the rate of GST is 28%, then find the amount of CGST and SGST charged in tax invoice. So question में दिया, दिया हुआ है कि जो मिसेस रियल पेंट है उन्होंने दो बॉक्स लिस्टर पेंट के दो बॉक्स सोल्ड किए हैं और हर एक बॉक्स की जो वैल्यू है, टैक्सेबल वैल्यू है, वो 2800 रुपीज़ है। ओके, और जीएसटी का रेट गिवन है, जीएसटी है 28%, तो हमें क्या फाइंड करना है, हमें अमाउंट फाइंड करने का है सीजीएसटी और एसजीएसटी का। ठीक है, ये अमाउंट फाइंड करने के बाद में हमें क्या करना है, इसे टैक्स इनवॉइस में बताना है, यानी कि टोटल इसका हमें बिल बताना है। ठीक है, तो क्या कर सकते हैं आप, पहले तो आप जी जीएसटी जो 28% है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी हो जाएगा फोर्टीन फोर्टीन परसेंट। ठीक है, या तो आप पहले इसका अमाउंट फाइंड कर सकते हो जितना भी आएगा, देन उसके दो इक्वल पार्ट कर देंगे तो आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी का अमाउंट मिल जाएगा। ठीक है, आप जैसे चाहे वैसा सॉल्व कर सकते हो। सो सॉल्यूशन, तो पहले हम गिवन लिख देंगे। गिवन क्या है, हमें taxable value of a box, एक टीन के बॉक्स की कीमत देकर है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे taxable value of a tin is 2800 rupees. Okay, and हमें जीएसटी का रेट गिवन है तो हम वो भी लिख देंगे, rate of GST is equal to 28%, therefore rate of CGST इसका हाफ हो जाएगा, that is 14%, and rate of SGST ये भी हो जाएगा 14%। ओके, जो रियल पेंट है, ठीक है, उसने दो बॉक्स बेचा है, दो डब्बे बेचा है टीन के, तो हमें दोनों की वैल्यू फाइंड करना होगा। So now taxable value of two tin is, so दो टीन के बॉक्स के लिए हमें क्या करना होगा, इसे 2 से मल्टीप्लाई करना होगा। So 2 into 2800 that is equal to rupees zero zero six five, five thousand and six hundred rupees. ठीक है, तो दो बॉक्स की इतनी रेट हो जाएगा। तो हमें सी जी एस टी और एस जी एस टी की वैल्यू अमाउंट फाइंड करना है, तो हम पहले क्या कर लेंगे, पहले जीएसटी का अमाउंट फाइंड कर लेंगे। ओके, फिर उसका हाफ कर देंगे तो हमें सी जी एस टी और एस जी एस टी मिल जाएगा। So therefore amount of GST तो ध्यान में रखना, जब भी हम जीएसटी का अमाउंट फाइंड करेंगे तो क्या करेंगे, हम टैक्सेबल वैल्यू लेंगे, टैक्सेबल वैल्यू इनटू इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे किससे, हम जीएसटी की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं तो जीएसटी के रेट से जितना भी रहेंगे उससे हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, into rate of GST. Okay, that is equal to taxable value. हम किसका फाइंड करना है, हमें taxable value of two tin है, ठीक है ना, इन दोनों की वैल्यू ले, ले रहे हैं ना हम, तो यहाँ पे आ जाएगा five thousand six hundred into rate of GST. GST का रेट कितना है, ट्वेंटी एट परसेंट, तो ट्वेंटी एट। अब जहाँ पे भी परसेंट आएगा, ठीक है, यहाँ पे तो आएगा, आगे और भी बहुत जगह आएगा, तो परसेंट क्या करना है, हमें परसेंट हटा के उसकी जगह पे हमें डिनोमिनेटर में हंड्रेड लिखना है। ओके, जब भी परसेंट आएगा तो उसे हटा के आपको इसी तरह से करना होगा, ठीक है, परसेंट हटा के डिनोमिनेटर में हंड्रेड लेना होगा। ओके, सो यहाँ पे आप हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे पहले तो ईजी हो जाएगा, that is दो जीरो से दो जीरो डिवाइड हो जाएगा सिंपली, तो यहाँ पे बचेगा fifty six into twenty eight. Okay, so इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाई करने पे हमें मिल जाएगा वन फाइव सिक्स एट। ओके, तो ये जो अमाउंट है ये हमारा जीएसटी का अमाउंट है, ठीक है, हमें सी जीएसटी और एस जीएसटी का अमाउंट फाइंड करना है, तो वो कितना हो जाएगा, इसका हाफ करेंगे तो आपको सी जीएसटी और एस जीएसटी का अमाउंट मिल जाएगा। देयरफॉर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, therefore amount of C GST and that is equal to amount of S GST is equal to, ठीक है, दोनों हमेशा इक्वल ही रहेंगे, ध्यान में रखना है आपको, सी जीएसटी और एस जीएसटी, ठीक है, ये दोनों भी क्या होंगे, जीएसटी के अमाउंट के हाफ होंगे, तो आपको क्या करना है, इसे टू से डिवाइड करना है, तो आप इसको टू से डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा सेवन हंड्रेड एंड एटी फोर, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ सी जीएसटी और एस जीएसटी आपको कितना मिल गया, rupees seven hundred and eighty four. Okay, so अब ये जो वैल्यू आपने फाइंड किया है, ठीक है, आपको क्या करना है, टैक्स इनवॉइस में बताना है, तो अब हमें आपको इस वैल्यू को हमें टैक्स इनवॉइस में बताना होगा। ओके, सो यहाँ पे मैंने एक बॉक्स बनाया हूँ टैक्स इनवॉइस के लिए, तो आपको इसी तरह से बनाना होगा। तो जो बिल है आपका टैक्स इनवॉइस इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर supplier name, address, GST number that is GST in, invoice date and invoice number, ठीक है, ये चारों भी आपको फिलअप करना कंपलसरी है, नहीं तो आपके मार्क्स कट सकते हैं। ओके, तो जैसे कि अभी यहाँ पे हमें सप्लायर का नाम गिवन है मिसेस रियल पेंट, तो हमें यही लिखना होगा यहाँ पे, supplier name Mrs Real Paint. Okay, बट एड्रेस गिवन नहीं है तो आप एड्रेस आपके हिसाब से कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है, पर एड्रेस डालना कंपलसरी है। ओके, जीएसटी नंबर भी आप एक सिस्टमेटिक होना चाहिए, आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हो बट एक सिस्टम में। Okay, then invoice number and invoice date वो भी आप अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हो। ओके, ठीक है, उसके बाद में आता है सीरियल, सीरियल नंबर। तो सबसे पहले हमारा एक ही आइटम है तो हम नंबर वन लिख देते हैं। अब बात आती है एच एस एन कोड की, ठीक है। सभी प्रोडक्ट का एक कोड होता है, अगर कोड क्वेश्चन में गिवन है तो आपको वही लिखना है, अगर गिवन नहीं है तो आप इस कॉलम को स्किप भी कर सकते हो या फिर अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हो। हम यहाँ पे लिख देंगे टू एट एट टू, ठीक है, रैंडमली मैंने नंबर लिखा है, ठीक है। नेम ऑफ प्रोडक्ट क्या सोल्ड किया है इसने, इसने सोल्ड किया है लस्टर पेंट। ओके, तो हम यही लिख देंगे यहाँ पे, लिख देंगे हम यहाँ पे लस्टर पेंट। ओके, अब रेट, हर एक का रेट कितना है, रेट गिवन था हमें टू थाउजेंड एंड एट हंड्रेड। ओके, तो हम वही यहाँ पे लिख देंगे two thousand and eight hundred rupees. Okay, quantity कितने आइटम कितने क्वांटिटी में खरीदा है उसने, सोल्ड किया है दो, तो यहाँ पे हम लिख देंगे टू। टैक्सेबल अमाउंट, ठीक है, एक, एक बॉक्स का रेट है टू थाउजेंड एंड एट हंड्रेड, क्वांटिटी में दो खरीदा है तो टोटल टैक्सेबल अमाउंट कितना हो जाएगा इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, अभी हमने यहाँ पे किया था five thousand and six hundred rupees. Okay, तो ये हो जाएगा यहाँ पे five thousand and six hundred rupees. Okay, अब C G S T and S G S T का रेट, ठीक है, जी एस टी का रेट कितना था ट्वेंटी एट, तो इनका रेट कितना हो जाएगा फोर्टीन फोर्टीन परसेंट। तो यहाँ पे हम रेट में लिखेंगे सी जी एस टी के इसमें fourteen percent and S G S T के इसमें रेट में फोर्टीन परसेंट, ठीक है। और टैक्स की वैल्यू कितनी हो गई, अमाउंट कितना लिया हमने seven thou seven hundred and eighty four, तो यहाँ पे टैक्स में आ जाएगा सेवन हंड्रेड एंड एटी फोर, यहाँ पे भी आ जाएगा seven hundred and eighty four. Okay, अब टोटल अमाउंट, ठीक है, टोटल अमाउंट हमें यहाँ पे लिखना है। टोटल मतलब कि जो, जो कस्टमर मिसेज रियल पेंट को पेड करेंगे दैट इज, तो टोटल अमाउंट में हम लिखेंगे five hundred and sixty plus seven hundred and eighty four plus seven hundred and eighty four, या तो फिर हम इसके अंदर डायरेक्ट फिफ्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी एट हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। चाहे इस तरह से ऐड करो या डायरेक्ट आप जीएसटी का अमाउंट ऐड करो, टोटल जो भी आएगा आपको यहाँ पे लिखना होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे नीचे टोटल अमाउंट लिख देंगे, therefore total amount received by customer is क्या है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड प्लस, आप ये दोनों को दो बार ऐड करो या फिर इसे एक बार ऐड कर लो, चलेगा, ठीक है, fifteen hundred and sixty eight. So that is equal to That is eight plus zero eight six one carry one, one plus one two plus five seven rupees. ठीक है, तो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, seven thousand one hundred and sixty eight rupees. Okay, so which is our required answer and tax invoice. Okay, then next question, question number 4, the taxable value of a wrist watch belt is rupees 586. The rate of GST is 18%. Then what is the price of the belt for the customer? So हमें यहाँ पे wrist watch belt की जो प्राइस है वो गिवन है, टैक्सेबल वैल्यू गिवन है 586। ठीक है, और इसके ऊपर जो जीएसटी का रेट लग रहा है वो कितना लग रहा है, 18% लग रहा है। तो हमें बताना है कि जो बेल्ट है वो कस्टमर को कितने रुपए में पड़ेंगे, यानी कितने रुपए उसको देना होगा बेल्ट खरीदने के लिए। तो कस्टमर को क्या करना होगा, तो बेल्ट के तो रुपये देना होगा फाइव, देना होगा 586 और साथ में जो 18% जीएसटी लग रहा है उसके पैसे भी उसे देना होगा। तो हम क्या करेंगे, पहले हम जीएसटी की वैल्यू फाइंड करेंगे, देन जीएसटी की वैल्यू और इस अमाउंट को दोनों को ऐड करके वो पेमेंट कस्टमर को पे करना होगा। ओके, सो सॉल्यूशन, तो पहले तो हम यहाँ पे गिवन लिख देते हैं। गिवन में हमें टैक्सेबल वैल्यू गिवन है तो वो लिख देंगे हम यहाँ पे, taxable value of belt is rupees 586। Okay, and rate of GST given है वो भी लिख देंगे हम यहाँ पे, rate of GST is equal to 18%। Okay, तो हमें क्या करना है, पहले हमें जीएसटी का अमाउंट फाइंड करना है या फिर वैल्यू फाइंड करना है। ओके, तो पहले हम वो फाइंड कर लेते हैं। Now amount of GST is equal to, ठीक है, जब भी हम जीएसटी का अमाउंट फाइंड करेंगे क्या करेंगे हम, जो भी टैक्सेबल वैल्यू रहेंगी उसको जीएसटी के रेट से मल्टीप्लाई करना होगा। Okay, so that is equal to हम यहाँ पे लिखेंगे taxable value, taxable value into rate of GST. ठीक है, आप पूरा भी लिख सकते हैं टैक्सेबल वैल्यू ऑफ बेल्ट करके, sorry, that is equal to taxable value है 586 into rate of GST. GST का रेट कितना है, 18% है, तो हम यहाँ पे 18% लिख देंगे।
That is equal to, अब देखो यहाँ पे 18% है तो परसेंट हटाने के लिए हमको क्या करना होगा, यहाँ पे हमें 100 से डिवाइड करना होगा। सो ये हो जाएगा 586 इंटू एटीन अपॉन हंड्रेड। तो 100 अपन 18 के नीचे भी हम लिख सकते हैं या तो इन दोनों के नीचे भी लिख सकते हैं, इस तरह से ये एक ही बात होगी। ओके, ठीक है, आप किस तरह भी लिख सकते हैं। तो अब हमें 100 से इसे डिवाइड करना है तो सिंपल सी टेक्निक है, क्या करेंगे, यहाँ दो ज़ीरो है तो इसे आप कट कर देंगे और दो के बाद यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे। ओके, सो ये जो वैल्यू हो गई ये डिवाइड हो गया है, that is five point eight six into eighteen. आपको इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करने पे सो मल्टीप्लाई कर लेंगे हम यहाँ पे five point eight six into eighteen, eighteen six one zero eight के eight carry ten, eighteen eight ज़ा one forty four, one forty four plus ten one fifty four के four carry fifteen, eighteen five ज़ा नाइनटी, नाइनटी प्लस फिफ्टीन वन zero five. अब यहाँ दो के बाद पॉइंट है तो यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट, सो टोटल वैल्यू हो जाएंगी one hundred and five point forty eight rupees. Okay, अब ये हो गया जीएसटी की वैल्यू और हमें taxable value of belt given है, तो हम क्या करेंगे, दोनों का ऐड करेंगे। ठीक है, सो हम यहाँ पे लिखेंगे now total value, total value या फिर amount paid by customer is that is equal to, हम यहाँ पे लिख देंगे taxable value plus amount of GST. Okay, that is equal to 586 plus 105.48 that is equal to, अब देखो यहाँ पे 586 है, यहाँ पे 105.48 है, तो यहाँ पे पॉइंट नहीं है तो इसके पॉइंट वाली वैल्यू 48 एज इट इज़ रहेंगी एंड हम इनकी एडिशन करेंगे। ठीक है, five plus six eleven carry one, eight plus one nine, five plus one six, that is six hundred ninety one point forty eight rupees. ठीक है, यानी कि इतनी वैल्यू कस्टमर जो है पेड करेगा किसके लिए, उसको अगर बेल्ट चाहिए। Okay, so which is our required answer. So यहाँ पर हमारी practice set 4.1 के फर्स्ट फोर क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। रिमेनिंग क्वेश्चन आप साइड वाली वीडियो पे टच करके देख सकते हो। अब आप यहाँ तक पहुँच चुके हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नीचे दिए हुए आइकन पे टच करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.